गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel path finder classes Chhapra में। जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएँ ताकि हमारे वीडियोस के अपडेट्स आपको समय समय पे मिलते रहें। ये आपका पार्ट टू वीडियो इस चैप्टर का। पार्ट टू वीडियो में अब हम आ चुके हैं एक्सरसाइज 13.1 पे। पहला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है, इसमें दो क्वेश्चन है, दोनों एक ही प्रकार के हैं, तो एक हम लोग इसमें से देख लेते हैं, एक से ही समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन फर्स्ट के फर्स्ट में कह रहा है कि 8 सेंटीमीटर भुजा वाले दो घन बराबर से जोड़ दिए गए हैं, यानी कि आपको पहले दो घन बनाने होंगे और आपस में दोनों को जोड़ना होगा। चलिए हम जोड़ के दिखाते हैं आपको किस तरह से जुड़े हुए होंगे घन, ठीक है। चलिए, तो ये एक घन आपका यहाँ हो गया, ठीक, दूसरा घन इसी में जोड़ देंगे, पहले घन एक कंप्लीट कर लेते हैं। चलिए ये आपका एक घन बन गया, इसको यहाँ से मिलाते हैं एक घन बन जाएगा इस तरह से कुछ, ठीक है। अब एक और घन है तो इसी में जोड़ दिया गया है, तो किस तरह से जोड़ा जाएगा, तो चलिए इसी में हम लोग दूसरा घन भी जोड़ देते हैं। चलिए इसको ले जाते हैं, इसी में ऐसे जोड़ते हैं, ठीक। तो इस तरह से ये घन हो गया, इसमें जुड़ गया, ठीक। अब देखिए ये आपका कंप्लीट फिगर हो जाएगा। इसके बाद लगेगा दो घन एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, देखिए हो गया ना। चलिए तो इसी तरह से ये दो घन आपस में जुड़े हुए हैं, जुड़ गया, देख रहा है ना। जैसे कि क्वेश्चन में कह रहा है कि 8 सेंटीमीटर भुजा वाला दो घन बराबर से जोड़ दिया गया, देखिए बराबर से दो जोड़ दिया गया, यानी इसकी भुजा भी 8 सेंटीमीटर है, ये भी 8 सेंटीमीटर है, ठीक है, ये भी 8 सेंटीमीटर है और ये भी 8 सेंटीमीटर है। अच्छा, ये दोनों आकृतियां, दोनों घन आपस में जुड़ के एक घनाभ बन गए ना, तो वही कह रहे हैं परिणामी घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल तथा आयतन ज्ञात करना है। तो परिणामी घनाभ जो बना है, तो ये घनाभ की पहले आपको विमाएं पता होनी चाहिए, यानी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई पता होनी चाहिए। घनाभ की विमाएं के बारे में सबसे पहले बात करते हैं। तो इसकी लंबाई जो होगी ये आठ और आठ दोनों जुड़ जाएगा ना, आठ सेंटीमीटर और प्लस आठ सेंटीमीटर, यानी ये हो जाएगा सोलह सेंटीमीटर, ठीक है। चौड़ाई आठ ही रहेगा, है ना, सिर्फ लंबाई बढ़ेगा, और ऊंचाई ऊंचाई हो जाएगा आठ सेंटीमीटर, समझ गए। अब देखिए इसकी घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है, तो फॉर्मूला होता है घनाभ का, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, है ना, पृष्ठीय क्षेत्रफल या कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल एक ही बात है। पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, दो गुने लंबाई गुने चौड़ाई, चौड़ाई गुने ऊंचाई और ऊंचाई गुने लंबाई, two L B plus B H plus H L. तो इसमें मान को रख देते हैं। तो आपके पास लंबाई जो दिया गया है वो लंबाई है आपका सोलह, तो सोलह गुना आठ यहाँ चौड़ाई और ऊंचाई आठ आठ है, आठ गुना आठ और प्लस आठ गुना सोलह, खाली मान खाली रख दिए यहाँ पे। तो देखिए ये दो है बाहर, ये सोलह में आठ से गुना करिएगा तो एक सौ अट्ठाईस आएगा, है ना, ये चौंसठ आएगा, ये एक सौ अट्ठाईस आएगा। ये तीनों को जोड़ देते हैं, तीनों को जोड़िएगा तो आ जाएगा तीन सौ बीस और इसमें इससे गुना कर दीजिएगा तो छः सौ चालीस सेंटीमीटर स्क्वायर कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल आ गया। दूसरा आपको निकालना है आयतन, तो यही निकाल देते हैं, इजी है। घनाभ का आयतन, तो आयतन का फॉर्मूला आप जानते हैं क्या होता है, एल बी एच, एल गुना बी गुना एच, समझ गए। तो लंबाई दिया है सोलह, चौड़ाई आठ और ऊंचाई भी आठ, गुना कर दीजिएगा तो आ जाएगा एक हजार चौबीस सेंटीमीटर क्यूब। आयतन में क्यूब लगाएंगे और एरिया में स्क्वायर लगाते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देखिए क्या कह रहा है।